नमस्कार दोस्तों, आज हम बात करेंगे vacuum braking system के बारे में। ब्रेकिंग सिस्टम से मीनिंग क्या है? ब्रेकिंग सिस्टम वो सिस्टम होता है जिसकी सहायता से व्हीकल को हम मिनिमम से मिनिमम डिस्टेंस पे स्टॉप कर सकें। मींस इसमें वो यूनिट्स होती हैं, वो कंपोनेंट्स होते हैं ब्रेकिंग सिस्टम में जो कि व्हीकल को स्मॉल से स्मॉल डिस्टेंस पे, मिनिमम से मिनिमम डिस्टेंस पे स्टॉप करने में हेल्प करते हैं। आज जो बात कर रहे हैं वो कर रहे हैं vacuum braking system. Means vacuum की सहायता से ब्रेक अप्लाई करें जिससे व्हीकल स्मॉल से स्मॉल, मिनिमम से मिनिमम डिस्टेंस पे स्टॉप हो सके। अब वैक्यूम का जो प्रेशर है वो हमेशा एटमॉस्फेरिक प्रेशर से कम होता है और आसानी से इसकी सहायता से ब्रेक्स अप्लाई कर सकते हैं। अब बात करते हैं कौन कौन से इसके मेन मेन कंपोनेंट्स होते हैं। यहां से ये लेफ्ट साइड से चलते हैं। ये ब्रेक पेडल जो कि ऑपरेटर जो होगा, ड्राइवर होगा, वो ब्रेक पेडल को अप्लाई करेगा जिसकी सहायता से आगे के मैकेनिज्म्स मूव करेंगे। At that requirement of braking, जब ब्रेक की रिक्वायरमेंट होगी, जब व्हीकल को स्टॉप करना होगा उसको, तो वो इसको अप्लाई करता है। यहाँ पे नीचे एक मास्टर सिलेंडर होता है। मास्टर सिलेंडर का क्या फंक्शन होता है? मास्टर सिलेंडर में एक पिस्टन लगा रहता है जो कि ये पिस्टन के ऊपर वर्क करेगा। मींस पिस्टन इसमें रेसिप्रोकेट होगा जब ब्रेक अप्लाई होंगे तो पिस्टन की मूवमेंट होगी, उसकी सहायता से जो फ्लूइड होगा वो आगे फॉरवर्ड करेगा। अब यहाँ पे ये जो फ्लूइड है इसका फंक्शन क्या होगा? इस दूसरा जो चैम्बर है, इस दूसरे चैम्बर में जो पिस्टन लगा हुआ है इसको ऑपरेट करना। यहाँ पे ये जो चैम्बर है इसमें इस पिस्टन को ऑपरेट करना, और ना केवल इस पिस्टन को ऑपरेट करना बल्कि दो जो अदर पिस्टन्स बोले या फिर इनको वाल्व बोले, इन वाल्व्स को भी ऑपरेट करना। तो एक पिस्टन की रोड है, उस एक पिस्टन की रोड पे एक तरह से तीन पिस्टन लगे हुए हैं, 1, 2 और 3। उन सभी पिस्टन्स को एक मास्टर सिलेंडर की सहायता से और फ्लूइड की सहायता से ऑपरेट करना। यहाँ पे ये होती है कंट्रोल यूनिट। कंट्रोल यूनिट का फंक्शन क्या होता है? जिसमें ये पिस्टन रेसिप्रोकेट करे और एक पॉइंट पे एटमॉस्फेरिक एयर जो है उसकी सहायता से एटमॉस्फेरिक प्रेशर क्रिएट किया जाए। यहाँ पे ये जो पिस्टन्स होते हैं दोनों ऊपर वाले या वाल्व जो होते हैं दोनों, ये स्प्रिंगिंग एक्शन की सहायता से ऑपरेट होते हैं फ्लूइड के प्रिंसिपल पे भी, यानी फ्लूइड की सहायता से ये अप एंड डाउन रेसिप्रोकेट करेंगे और जब वापस आना होगा तो इस स्प्रिंग की सहायता से वापस अपनी कंडीशन में, ओरिजिनल कंडीशन में आएंगे। ये जो हिस्सा होता है, ये जो फ्रेम होती है, ये जुड़ी रहती है टू एटमॉस्फेयर से। मीन्स एटमॉस्फेयर से यहाँ पे वो जो एयर है वो आएगी और किस तरह से आगे सप्लाई होगी, वर्किंग में बात करेंगे। यहाँ पे ये आगे सप्लाई पाइप्स होती हैं, यहाँ पे ये भी आगे सप्लाई पाइप्स हैं। तो मींस यहाँ पे ये वाला जो हिस्सा होता है, एक सर्वो सिलेंडर लगाया जाता है जिसमें एक और पिस्टन होता है। तो जो सर्वो सिलेंडर है इसका जो लेफ्ट वाला हिस्सा होता है, यहाँ तो एटमॉस्फेरिक प्रेशर क्रिएट किया जाता है, और जो राइट वाला हिस्सा है इस हिस्से में वैक्यूम क्रिएट की जाती है, जिस वैक्यूम की सहायता से आसानी से हमारे ब्रेक्स अप्लाई होंगे, जो ब्रेक शू हैं वो स्प्रेड होंगे और आसानी से वो ब्रेक ड्रम के साथ में लग के व्हीकल को स्टॉप करेंगे। ये होता है वैक्यूम रिजर्वायर। जो वैक्यूम रिजर्वायर है ये यहाँ पे एक नॉन रिटर्न वाल्व जो है उसके थ्रू जुड़ा रहता है, और जो नॉन रिटर्न वाल्व के थ्रू है ये जुड़ा रहता है इनलेट मैनिफोल्ड जो कार्बोरेटर है और इंजन के बीच में। अब यहां से इसकी बात करते हैं वर्किंग की, कि किस तरह से ये कंप्लीट सिस्टम वर्क करता है। जो ऑपरेटर होगा, ड्राइवर होगा, वो ब्रेक पेडल को प्रेस करेगा। जब रिक्वायरमेंट होगी कि व्हीकल को स्टॉप करना है तो ब्रेक पेडल को वो प्रेस करेगा। जब प्रेस करेगा तो इन लिंकेजेस के थ्रू ये जो पिस्टन है ये रेसिप्रोकेट करेगा, मींस आगे की साइड फॉरवर्ड होगा। फॉरवर्ड होगा तो यहाँ पे जो ये फ्लूइड रहेगा, ये फ्लूइड कहीं ना कहीं अंडर प्रेशर आएगा। अंडर प्रेशर कैसे आएगा? जब ये ऊपर जाएगा तो इनके बीच में प्रॉपर प्रेशर मेंटेन रहेगा, तो आगे की साइड ये इसको जो है फोर्स करेगा, तो यहाँ पे ये जो फ्लूइड है ये इसको स्ट्राइक करेगा। जो ये वाला पिस्टन रहेगा इस यूनिट में, इसको स्ट्राइक करेगा। जब इसको स्ट्राइक करेगा तो ये अपर साइड जाएगा, अपर साइड जाएगा तो ये जो वाल होगा ये यहाँ पे इस सिस्टम को, इस पार्ट को और इस पार्ट को अलग कर देगा, मींस ये पार्ट क्लोज हो जाएगा। ये वाल्व यहाँ पे जाके इस पे स्ट्राइक करके इसको क्लोज कर देगा, तो ये स्प्रिंग भी क्लोज होने की कोशिश करेगी। ऐसे ये अपर साइड जाएगा तो इससे क्या होगा, ये जो एटमॉस्फेरिक जो प्रेशर था वो कहाँ पे क्रिएट हो जाएगा, इस हिस्से से, इस हिस्से से वो एटमॉस्फेरिक एयर की सहायता से एटमॉस्फेरिक प्रेशर क्रिएट हो जाएगा इस सर्वो सिलेंडर के अंदर, इस सर्वो सिलेंडर के लेफ्ट वाले हिस्से में। तो इस सर्वो सिलेंडर के लेफ्ट वाले हिस्सा जो है उसमें वो एटमॉस्फेरिक प्रेशर क्रिएट होगा। इधर की साइड जो है राइट साइड इसके, यहाँ पे ये रहेगी वैक्यूम, क्योंकि वैक्यूम मैंने स्टार्टिंग बताया था, वैक्यूम का प्रेशर हमेशा एटमॉस्फेरिक प्रेशर से कम होता है, तो ये आसानी से इस पे स्ट्राइक करके इसको फॉरवर्ड करेगा, आगे की साइड फॉरवर्डिंग डायरेक्शन में करेगा। जब ये फॉरवर्डिंग डायरेक्शन में इसको करेगा तो क्या होगा, ये जो रोड है ये जुड़ी रहेगी थ्रो एक लीवर जाके कैम पे।
और जो कैम है वो एक्टिवेट हो जाएगी। कैम जब एक्टिवेट हो जाएगी तो दोनों के दोनों जो ब्रेक शू होंगे वो स्प्रेड होंगे और ब्रेक शू की जो ये लाइनिंग्स हैं ये जाके मैच हो जाएंगी ब्रेक ड्रम के। ब्रेक ड्रम से मीनिंग जो कि व्हील के साथ में रोटेट करता रहेगा, तो उस रनिंग व्हील पे, उस रनिंग ड्रम पे ये दोनों ब्रेक शू लाइनिंग के साथ में अप्लाई हो जाएंगे और व्हीकल मिनिमम से मिनिमम डिस्टेंस पे स्टॉप हो जाएगा। जैसे ही ऑपरेटर यहाँ पे इसको रिलीज करेगा, ब्रेक पेडल को रिलीज करेगा, रिलीज करते ही ड्यू टू स्प्रिंगिंग एक्शन ये वापस अपनी ओरिजिनल कंडीशन पे आ जाएंगे और ब्रेक शू दोनों जो ड्रम रहेगा ब्रेक ड्रम उससे अलग हो जाएंगे और इस तरह से ब्रेक अंगेज होते हैं और ब्रेक डिसएंगेज होते हैं। तो ये था दोस्तों vacuum type braking system. Thank you दोस्तों।